आजकल देश में अजब मोदियापा चल रहा है। हर कोई चौकीदार बनने पर उतारू है और साथ में बकैती करने में रत्ती भर भी शर्म नहीं कि हम भ्रष्टाचार, गरीबी, गंदगी और आतंकवाद से लड़ेंगे। अबे लड़ोगे तो पिछले पांच साल से क्या कर रहे थे? पिछले पांच साल में सबसे ज्यादा सैनिक मारे गए इस आतंकवाद के हाथों, तब कहां थी चौकीदारी? एक ऐसी स्टेट में जहां चप्पे-चप्पे पर सेना मुस्तैद रहती है, सड़क पर ढाई तीन सौ किलो विस्फोटक लादे कार कैसे आ गई जवानों को उड़ाने? तब कहां थी चौकीदारी? राफेल डील पर पीएमओ पैरेलल निगोशियेशन करके तीस हजार करोड़ का कांट्रैक्ट एक चंद दिन पहले बनी कंपनी को दिला देता है, तब कहां थी चौकीदारी? विजय माल्या से लेकर नीरव मोदी, मेहुल चौकसी, जतिन मोदी जैसे बड़े बैंक डिफाॅल्टर्स समेत ऑल इंडिया बैंक ऑफिसर्स कनफेडरेशन के मुताबिक कई सौ बैंक डिफाॅल्टर्स लोन चुकाने के बजाय विदेश भाग गए, जिससे बैंकों का एनपीए बेतहाशा बढ़ गया। तब कहां थी यह चौकीदारी? सीएजी की रिपोर्ट के मुताबिक दो हज़ार सत्रह तक के वित्तीय दस्तावेजों की छानबीन से यह साबित हुआ कि तब तक उन्नीस मंत्रालयों ने एक हज़ार एक सौ उनासी करोड़ की चपत लगाई। तब कहां थी यह चौकीदारी? नमामि गंगे के नाम प्रोजेक्ट बनाकर तीन हजार करोड़ डकार लिए गए, जिसके पीछे सुप्रीम कोर्ट तक से फटकार खानी पड़ी। तब कहां थी यह चौकीदारी? बाकी आगे तो ऑडिटिंग रिपोर्ट्स ही दबा दी गईं, वरना ढेरों कांड और सामने आते। मजे की बात यह कि इन चूना लगाने वाले मंत्रालयों के प्रमुख भी खुद को चौकीदार बता रहे हैं। सांसद निधि हड़पने वाली स्मृति ईरानी भी खुद को चौकीदार बता रही हैं। चिक्की घोटाले में करोड़ों डकारने वाली पंकजा मुंडे भी खुद को चौकीदार बता रही हैं। भ्रष्टाचार के आरोप में जेल जा चुकी येदियुरप्पा भी खुद को चौकीदार बता रहे हैं। ढेरों महिलाओं के यौन शोषण के आरोपी एम जे अकबर भी खुद को चौकीदार बता रहे हैं। मोदी सरकार में सोलह हजार गुना संपत्ति बढ़ाने वाले जय शाह के पिता और खुद तड़ीपार रह चुके अमित शाह भी खुद को चौकीदार बता रहे हैं। व्यापम के सरताज शिवराज भी चौकीदार हैं और खुद पर धारा तीन सौ सात समेत दर्जन भर मुकदमे झेलने वाले योगी जी भी नए दौर में चौकीदार हैं। क्या यह इस शब्द का उपहास नहीं है? क्या यह इस शब्द के साथ जुड़ी कर्तव्यपरायणता और ईमानदारी का उपहास नहीं? राजनीति में कोई दूध का धुला नहीं होता, सभी के दामन दागदार ही मिलेंगे, लेकिन जब कोई एक समूह पूरी बेशर्मी से अपने कांडों पर पर्दा डालने के लिए खुद के चौकीदार होने की दुहाई देने लग जाए तो न सिर्फ एक सामान्य शब्द अपना अर्थ खो देता है, बल्कि यह कुचेष्टा भी हास्यास्पद तौर पर संदिग्ध हो जाती है।